इस वीडियो में ड्रामा या play Be Aware Be Safe के सवाल जवाब को मुकम्मल किया जाएगा। तो चलिए मिलकर देखते हैं section B reading and critical thinking part one reading comprehension और इसका पहला हिस्सा है answer these questions. Number one, who gave a doll to Sara? सारा को गुड़िया किसने दी? तो जैसे कि इस प्ले में हमें बताया गया है कि there was a सारा की मदर जब उससे पूछती है कि वो गुड़िया उसे किसने दी तो वो जवाब देती है there was a man in the street. इसके बाद हम एक जुमला ऐड कर सकते हैं he gave the doll to Sara, या फिर हम यूं भी लिख सकते हैं कि हम अपना जवाब जो है यहाँ से शुरू करें, यानी अ मैन से। अ मैन, ए को कैपिटल रखेंगे, a man in the street, full stop का निशान जो है इसे हटा देंगे और फिर सवाल का ये जो हिस्सा है gave a doll to Sara, question mark को हटाकर फुल स्टॉप, इसे उस जुमले के साथ शामिल कर देंगे। उसके बाद इस हिस्से को लिख लेंगे तो ये जुमला मुकम्मल हो जाएगा। तो पूरा जुमला किस तरह से होगा? A man in the street gave a doll to Sara, full stop और जुमला ख़त्म। ये सवाल मुकम्मल, इसका जवाब जो है यहाँ मुकम्मल हो गया। अगला सवाल देखते हैं, Why is it wrong to be friendly with strangers? जो अनजान लोग होते हैं जिन्हें हम नहीं जानते उनके साथ दोस्ती करना क्यों गलत बात है? तो इसका जवाब हमें यहाँ मिलता है जब सारा और एहसन अपनी अम्मी से पूछते हैं कि ये क्यों गलत बात है कि गैर लोगों से दोस्ती की जाए, तो वो जवाब में कहती हैं कि because it might be harmful to you, क्योंकि ये आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। मिसाल के तौर पर जो कोई गैर शख्स है जिसे आप जानते ना हो वो आपको किसी दूर जगह ले जा सकता है, यानी अगवा वगैरह भी कर सकता है और आपको तकलीफ़ पहुंचा सकता है। लिहाजा ये एक बहुत ही ख़तरनाक बात है कि किसी गैर शख्स से आप कोई चीज़ लें या आप उसके साथ गाड़ी में बैठें, ऐसा आपने हरगिज़ भी नहीं करना। तो ये हार्मफुल का ये मतलब है कि यानी आपको कोई ना कोई इस तरह का नुकसान पहुंच सकता है। तो इस सवाल का जवाब हम इस तरह से लिख सकते हैं कि इट से शुरू करेंगे कैपिटल I के साथ, इट, और फिर इसके बाद इज लगाना है, it is wrong to be friendly with strangers. अब क्वेश्चन मार्क को कट कर देंगे और जुमले का बाकी का हिस्सा वो इस जगह आ जाएगा। यहाँ स्मॉल बी से शुरू करेंगे जैसे कि जुमले के दरमियान में लिखा जाएगा because it might be harmful, और टू you के बजाय अब हम लिख सकते हैं फॉर अस, यानी ये हम सब के लिए नुकसानदेह बात हो सकती है।
और ये फुल स्टॉप लगाकर जुमला जो है इसे यहाँ मुकम्मल कर लेंगे। तो पूरा जुमला किस तरह से होगा? It is wrong to be friendly with strangers because it might be harmful for us. माफ़ कीजिएगा, यहाँ हमने अस लिखना है, ये हमारे लिए नुकसानदेह हो सकता है। बेहतर है कि हम यहाँ अस का इस्तेमाल करें। और यहाँ आपने मी का जो इस्तेमाल है वो भी नहीं करना, क्योंकि जब इस तरह का कोई सवाल पूछा जाए कि फ़लाँ चीज़ जो आपके लिए क्यों ठीक हो सकती है, क्यों गलत हो सकती है, तो उसके जवाब में हमेशा आपने प्लूरल फॉर्म इस्तेमाल करनी है, यानी अस करके, हम करके आपने जवाब देना है कि हमारे लिए गलत हो सकता है, बजाय ये कहने के कि मेरे लिए गलत हो सकता है, क्योंकि ये जो बात है ये हम सब के लिए गलत है, ठीक है ना, कि आपने स्ट्रेंजर्स या गैर लोगों से कभी भी उनके करीब नहीं जाना, उनको अपने करीब नहीं आने देना और उनसे कभी भी कोई चीज़ नहीं लेनी, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। एक मरतबा फिर इस पूरे जवाब को पढ़ते हैं। It is wrong to be friendly with strangers because it might be harmful for us. यानी ये गलत बात है कि हम किसी गैर से दोस्ती करें क्योंकि ये हमारे लिए नुकसानदेह हो सकता है। अगला सवाल देखते हैं। Should we take things from strangers? यहाँ लेटर एन जो है वो मिसिंग है। Should we, should we take things from strangers or not? क्या हमें गैर लोगों से चीज़ें लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए? Write in your own words, अपने अपने अल्फाज में इस जवाब को लिखना है। तो जैसे कि इसका जो जवाब है वो यकीनन नहीं में है, तो इस जवाब को हम इस तरह से लिख सकते हैं। इसी सवाल को हम थोड़ा सा तब्दील कर लेंगे। वी, यहाँ कैपिटल डब्ल्यू से आपने शुरू करना है, वी, क्योंकि ये पहला लफ्ज़ है, और इसके बाद आएगा वी शुड, और फिर नेवर लिख लिखें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, नॉट के बजाय कभी भी नहीं लेनी चाहिए हमें। Take things from strangers, full stop, और ये बाकी का जो जुमला है इसे कट कर देंगे तो ये हमारा जुमला यहाँ मुकम्मल हो जाएगा। किस तरह से है ये जवाब? We should never take things from strangers. और मज़ीद हम इस जवाब में ऐड कर सकते हैं कि if a stranger ever comes close to us and offers a ride, a toy or any candy or chocolate, we should step away and say no to him, leave that place quickly. और इसके बाद हम ये जुमला भी शामिल कर सकते हैं, रिमेंबर, और यहाँ हम ऐड कर देंगे, माफ़ कीजिएगा, बल्कि इसके बाद अगर हम इस बीच के जुमले को कट करके ये अगला जुमला इस्तेमाल करें इस जवाब में, तो ये होगा कैपिटल एस के साथ share your daily routine and secrets with. अब यहाँ हम लिख सकते हैं विद, जैसे वहाँ मदर ने बताया कि बाबा और आ, मामा से शेयर करना चाहिए, तो यहाँ हम, हम लिख सकते हैं विद your parents instead of anyone else. Share your daily routine and secrets with your parents instead of anyone else. तो इस तरह से ये जवाब मुकम्मल हो जाएगा। पहले जुमले को हम बिल्कुल इसी तरह से लिखेंगे, we should never take things from strangers. उसके बाद अगला जुमला इस तरह से लिखेंगे, if a stranger ever comes close to us and offers a ride, a toy or any candy or chocolate, we should step away and say no to him. Leave that place quickly. यहाँ भी आप इन दो अल्फाज का इजाफा कर सकते हैं कि वी शुड, क्योंकि यहाँ अब हम बता रहे हैं इसी बात को जो कि वालदा ने उन्हें कही, तो अब हम यहाँ इजाफा करेंगे we should leave that place quickly. यहाँ एल जो है इसको स्मॉल में रखेंगे क्योंकि ये जुमले के अब दरमियान में आ रहा है। और फिर आखिर में ये जुमला ऐड करना है कि share your daily routine and secrets with your parents instead of anyone else. यानी हमने कभी भी किसी गैर शख्स से दोस्ती नहीं करनी, कभी भी उनसे कोई चीज़ नहीं लेनी, और अगर कोई शख्स आपके करीब आना चाहे और कोई आपको गाड़ी में बैठने के लिए कहे या इस तरह से, या कोई खिलौना आपको दे, कोई टॉफ़ी या चॉकलेट वगैरह, तो आपने फ़ौरन पीछे हट जाना है और उसको नहीं कहना है, और इसके बाद आपने वो उस जगह से फ़ौरन चले जाना है, बल्कि अगर आप वहाँ से भाग कर जा सके तो और भी बेहतर है। और आपने जो है अपनी जो भी जो बात आपके साथ इस तरह की कोई पेश आती है, रोज़ जो भी बातें आपकी होती हैं, आपको लगता है कि ये कोई ऐसी गलत बात है या छुपाने वाली बात है, लेकिन वो आपने अपने वालिदैन से कभी भी नहीं छुपानी और हमेशा उनको आके हर बात बतानी है बजाय किसी और को बताने के। वो ज़रूर आपकी मदद करेंगे क्योंकि वो आप पर ट्रस्ट करते हैं, आप पर एतबार करते हैं। इससे ये भी पता चलता है कि दुनिया में सब लोग अच्छे नहीं होते, कुछ बुरे लोग भी होते हैं, और बच्चे चूँकि बेचारे मासूम होते हैं, नासमझ होते हैं, तो उन्हें पता नहीं चलता कि कौन अच्छा है या बुरा है। इसलिए जिसको आप जानते ना हो उसके आपने बिल्कुल पास नहीं जाना, वो कोई बुरा शख्स भी हो सकता है। आपने अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। आपको अल्लाह से हमेशा दुआ करनी चाहिए कि वो आपकी हिफाजत करें। और इसके अलावा एक और अहम बात ये भी है कि आप अच्छे दोस्त बनाएं हमेशा, और अगर आपका कोई दोस्त भी आपको इस तरह से किसी दूर जगह, अकेली जगह या इस तरह से अपने साथ ले जाना चाहे तो आपने नहीं जाना। हमेशा अपने जो अम्मी अबू हैं उनको बताना है। कभी भी उनकी इजाज़त के बगैर आपने किसी के साथ भी नहीं जाना। तो इस, इस ये जो मश्क है इसके ज़रिए हमें बहुत सी अच्छी बातें भी पता चली हैं। आपने इन पर अमल करने की कोशिश करनी है और इस वीडियो को रीप्ले कीजिए। इसके साथ साथ पढ़ने, समझने और इन सवालात के जवाबात को लिखकर प्रैक्टिस करने की कोशिश जारी रखिए।